नमस्कार। किसानों के सामने हमेशा एक समस्या होती है कि जब भी बोनी करने का सीज़न आता है और वो ये तय करते हैं कि उन्हें कौन सी फसल बोना है तो दूसरा उनका जो निर्णय होता है कि उस फसल की किस वैरायटी का बीज बोना है। और ये एक ऐसा विषय है जिस पे अभी बहुत ज़्यादा बात हम लोग नहीं करते हैं, क्योंकि इसके ऊपर ना तो सरकारें बात करना चाहती हैं और ना बीज कंपनियाँ बात करना चाहती हैं कि किस वैरायटी का बीज चयनित किया जाए। सामान्यतः भारत सरकार के जितने भी कानून हैं, चाहे वो नेशनल Seed एक्ट हो, नेशनल Seed पॉलिसी हो या Seed सर्टिफिकेशन के लिए आईसीएआर की जो कमेटियाँ हैं वो हों, वो हमेशा उत्पादकता की बात करती हैं कि इस वैरायटी की एक हेक्टेयर में कितनी उत्पादकता होगी। इसी तरह जब Seed कंपनियाँ बीज बाज़ार में लाती हैं तो उनके पैकेट के ऊपर या उनके प्रचार सामग्री में हमेशा Seed के प्रोडक्शन की बात होती है कि इस Seed का पर हेक्टेयर कितना प्रोडक्शन आएगा। पर किसान हमेशा ये शिकायत करते रहते हैं कि उनको उनकी उपज का उचित मूल्य नहीं मिल रहा है या उनको उतना रिटर्न नहीं मिला है जितना वो उनने अपनी खेती में इन्वेस्टमेंट किया है। तो ये कहीं मिसमैच हो रहा है और इसका कारण ये है कि किसान ये मान के चलता है कि जो ब्रांडेड Seed होता है, जो महंगा Seed होता है, वही सबसे अच्छा बीज होता है, जबकि हमेशा ये ज़रूरी नहीं होता है। किसान को मेरे हिसाब से जब भी Seed का चयन करना चाहिए तो उनको उत्पादकता ना देख के ये देखना चाहिए कि इस Seed के उत्पादन में कितना इन्वेस्टमेंट है और उन उस, उस इन्वेस्टमेंट पे उनको ये उपज बेच के कितना रिटर्न प्राप्त होगा। तो आरओआई देखना चाहिए, रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट। पर कोई भी कंपनी, कोई भी नियम इस तरह का आज नहीं है जहां हम ये कैलकुलेट कर सकें कि इस Seed के उगाने पर इन्वेस्टमेंट में क्या रिटर्न हमें मिलने वाला है। अगर हम आज के Seed के परिदृश्य को देखें तो जो कुल बीज हमारे देश में बिक रहे हैं, उसमें से केवल 45 परसेंट बीज ही अप्रूव्ड बीज होते हैं, जो आईसीएआर की रेगुलेटरी सिस्टम से अप्रूव्ड होके आते हैं। बाकी जो बीज होते हैं वो किसान अपने घरों में उगाते हैं या अपने लिए बीज अपने उपज का रखते हैं और वही बीज वो आगे बोते हैं। इसी तरह जो टोटल बीज का मार्केट है, इसमें लगभग 45 परसेंट जो बीज है वो प्राइवेट कंपनियां जिनका व्यवसाय करती हैं और बाकी भारत सरकार या राज्य सरकारों की एजेंसियां बीज का काम करती हैं। जो बीज की प्रक्रिया होती है वो इस तरह से होती है कि सबसे पहले न्यूक्लियस सीड बनता है रिसर्च के बाद, उसके बाद ब्रीडर बनता है, उससे फाउंडेशन बनता है और फाउंडेशन से सर्टिफाई बनता है। नियम ये कहता है कि सर्टिफाइड जो बीज है वो तीन जनरेशन ही ठीक ठीक उत्पादन देता है, तो इसीलिए सी वन, सी टू और सी थ्री के नाम से ये सर्टिफिकेशन होते हैं। दूसरे प्राइवेट कंपनियां बड़ी मात्रा में रिसर्च वैरायटी के नाम पे या टीएल ट्रुथफुल लेबल्ड सीड के नाम पे मार्केट में बीज बेचती हैं और इसका बाज़ार बहुत बड़ा बाज़ार है, जैसे कि मैं आपसे कह रहा हूँ। तो किसानों को जो हमारे एफ पी ओज़ हैं, जो किसानों के साथ काम कर रहे हैं या जो कंपनियां किसानों के साथ काम करना चाहती हैं, उनको सीड सिलेक्शन करते समय किसानों को ये बात बताने की ज़रूरत है कि उन्हें किस वैरायटी का चयन करना चाहिए। आज हर क्रॉप के लिए कई वैरायटियां अवेलेबल हैं, उन वैरायटी में कई ब्रांड के सीड अवेलेबल हैं। तो जिन कंपनियों के पास विज्ञापन का या एक्सटेंशन का जितना ज़्यादा बजट होता है, किसानों के बीच में वो बीज बहुत पॉपुलर हो जाते हैं और उन्हीं बीजों की हमेशा खरीदारी किसान करना चाहते हैं। बीज कंपनियां हमेशा ये कोशिश करती हैं कि अगर मान लीजिए किसी कंपनी का 100 टन बीज बेच-, बेचने वाली हैं, वो डिमांड है, तो वो मार्केट में 40 या 50 टन ही बाज़ार में बीज लाती हैं, वो पूरी ज़रूरत का बीज मार्केट में नहीं लाती हैं, जिससे कि बीज की स्केरसिटी बनी रहे। जब बीज की कमी बनी रहती है, किसान बार-बार उसी बीज को ख़रीदता है, ब्लैक में ख़रीदता है, तो वो ब्रांड बहुत पॉपुलर हो जाता है और वो ब्रांड में किसान मानते हैं कि ये बीज नहीं मिल रहा है, इसलिए ये सबसे अच्छा बीज है। तो साथियों, अभी हम लोग रबी की क्रॉप के लिए सीड सिलेक्शन कर रहे हैं, तो मेरा सभी किसान साथियों से, एफ पी ओ से और किसानों के बीच में काम करने वाले एजेंसी से अनुरोध है कि वो उत्पादक पर न जाके आरओआई पे जाएं, क्योंकि उत्पादकता एक रिटर्न देने की गारंटी नहीं है। क्योंकि जो जब आप महंगा Seed खरीदते हैं, आप उसके क्रॉप प्रोटेक्शन में महंगी महंगी Pesticide, Faertiliser, पीजीआर ये सब यूज़ करते हैं, सिंचाई लगाते हैं और उस कॉस्ट को जब आप टोटल जो मंडी में आप बीज उपज बेच रहे हैं उससे जब घटाते हैं तो कई बार आप देखेंगे कि महंगे बीजों में आरओआई कम होता है और दूसरे जो सस्ते बीज हैं या जिनकी क्वालिटी अच्छी है उनकी आरओआई अधिक होती है। तो मेरा किसानों से अनुरोध है कि आगे जब भी वो खेती करें तो उनको अपनी डायरी मेंटेन करना चाहिए और देखना चाहिए कि एक हेक्टेयर में उनने कितना खर्चा किया, कितनी उत्पादकता आई, कितने में वो बिका और उससे उन्हें क्या लाभ हुआ। अगर हम आरओआई को ध्यान में रख के खेती करेंगे तो निश्चित ही हम ऐसे बीज का चयन कर सकते हैं जो हमें हाई रिटर्न दे सकती है, जिसकी लागत कम होती है। तो क्योंकि खेती अब जीविकोपार्जन का साधन न होके बाज़ार के लिए खेती की जा रही है, तो Business को हमें समझना चाहिए और कोई भी जो Business होता है खेती के अलावा उन सभी में आरओआई की गणना की जाती है। तो किसान अगर स्वयं ये डेटा बनाते हैं और अपने आरओआई की गणना करते हैं तो मुझे उम्मीद है कि वो आगे इस पर अच्छा काम कर सकते हैं। यदि आपको इस संबंध में और जानकारी चाहिए तो आप EFASAL प्लेटफार्म से संपर्क कर सकते हैं। हम आपको बीज सिलेक्शन करने में मदद करेंगे। धन्यवाद।